तो आज की मेरी रेस्पी है मूंगी दाल के पकोड़ी तो यह देखिए मैंने चिलकी वाली मूंगी दाल ली है जिसे मैंने दो से चार घंटे के लिए गरम पानी में भिगो को रखेगी आप और नायट भी दख सकते हैं इसे और एक मीडियम साइज की मैंने प्यास ली है यह अधरक लहसुन का पेश्ट लिया है यह कुछ मेति ली है जीरब यह नमक लिया है और दो पिंच मैंने ही अजवायल ली है और एक चंबज मैंने रेट चिली पाड़ा लिया है तो चलिए पहले इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं तो देखिए फ्रेंड हमने यह बि बॉल में निकाल लिया है अब इसको हम सबसे पहले इसमें हम प्यास एड़ करेंगे लाइल मिर्च अधरकलेशन जीरा इमेथी एड़ करेंगे अड़ी अजवाइन में सॉल्स डाल देंगे अब यह बटी एड़ कर देंगे इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है तुदेखिए फ्रेंड आच्छे से हमक्स हो चुका है अब इसके पकोड़े बनाना स्टार्ट करते हैं तो देखिए प्रेंड हमने एक पैन में तेल गरम करने के लिए रख दिय तो देखिए फ्रेंड हमारा तेर अच्छी से गरम हो चुका है अब इसमें हम पकाड़े डालना स्टाट करते हैं इस तरीके से इस चोटी ख़टे पकाड़े दालें देखिए सारे पकाड़ों को इसमें डाल दिया आब इसको अच्छी से तलेंगे अच्छी से पलट लेंगे एक तरफ से इस चुके हैं देखिए इस तरीके से हम इसे पलट लेंगे हमारे सारे पकाड़े तर चुकी हैं इसे हम निकाल लेते हैं बिल्कला हमारे रेटी हो चुके हैं यह मुंकी डाल के छिल्की बाली मुंकी डाल के पकाड़े बनाये हैं की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकें तो फिर मिलते हैं एक नहीं वीडियो के साथ अलाहाफिस